हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक वर्गीकरण में जो हम आगे पढ़ेंगे वो है जाइगोमाइकोटिना। हमने कल सबसे पहली क्लास में देखा था कि यूमाइकोटा को हमने वर्गीकृत किया है। तो यूमाइकोटिना या यूमाइकोटा को सबसे पहले हमने मैस्टिगोमाइकोटिना में या बांटा था और मैस्टिगोमाइकोटिना का पूरा क्लासिफिकेशन हम पढ़ चुके हैं। आज हम जाइगोमाइकोटिना का वर्गीकरण पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जाइगोमाइकोटिना के लक्षण पढ़ेंगे कि इसमें क्या-क्या कैरेक्टर्स होते हैं जिनको कि लक्षण कहा जाता है। इसमें जो स्पीशीज़ होती हैं ज़्यादातर सारी स्थलीय या टेरेस्ट्रियल प्रकार की होती हैं तथा मृतोपजीवी। कैसी होती हैं? मृत पदार्थों पर पाए जाने वाले जो जीव होते हैं उनको मृतोपजीवी कहते हैं। तो ये जो जाइगोमाइकोटिना की फंगस होती है ये मृतजीवी होती है, सैप्रोफिटिक प्रकार की होती है। मृत कार्बनिक पदार्थों पर, खाद, मृदा इत्यादि पर पाई जाती है। <coughs> सॉरी, खाद में पाई जाने वाली कवकों को कोप्रोफिलस सैप्रोफाइट भी कहा जाता है। <coughs> कुछ मनुष्य व अन्य प्राणियों में परजीवी के रूप में भी जीवन यापन करते हैं। कुछ कवक जैसे ट्राइकोमाइसिटीज, इसका जो एक एग्जाम्पल है जाइगोमाइकोटिना का ट्राइकोमाइसिटीज, ये आर्थ्रोपोडा जो कि आपने पढ़ा होगा जूलॉजी के अंदर, उन जंतुओं की आहार नलिका से चिपके रहते हैं। ये ट्राइकोमाइसिटीज के मेंबर्स हैं। जाइगोमाइकोटिना में जो ट्राइकोमाइसिटीज है उसके मेंबर्स कहाँ पाए जाएंगे? आर्थ्रोपोडा के आहार नाल से चिपके हुए। कोप्रोफिलस नया शब्द आपने सुना होगा आज, ये जो है खाद में या गोबर के ऊपर जो फंजाई पाई जाती है उसको कोप्रोफिलिक फंजाई कहा जाता है। ये कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट जो है इसका थैलस जो है वो जाल के रूप में पाया जाता है, सुखाए, उसको कवक जाल कहते हैं। और कवक जाल जो होता है ये तंतु रूपी होते हैं, तंतु शाखित होते हैं और असेप्टेड बहुकेंद्रकीय सिनोसाइटिक अवस्था में इसमें भी पाए जाते हैं, जैसे कि मैस्टिगोमाइकोटिना में हमने पढ़ा था। पुराने कवक जाल में अथवा लैंगिक अंगों के विभेदन के समय पटों का निर्माण हो जाता है, जबकि एल्ब्यूगो में ऐसा हमने सॉरी मैस्टिगोमाइकोटिना में हमने ये नहीं देखा कि सेक्स ऑर्गन्स जब बनते हैं तो पट बन जाएं। इसमें सेल वॉल जो होती है ये काइटिन की बनी हुई होती है। इसमें जो है कोई भी फ्लैजिला युक्त संरचनाएं जो कि जूस्पोर्स कहते हैं मैस्टिगोमाइकोटिना में पाई जाती है, जाइगोमाइकोटिना में बिल्कुल नहीं पाई जाएंगी। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन अप्लेनोस्पोर्स, अचल बीजाणु, अथवा कोनिडिया या स्पोरेंजिया से होता है, जबकि हमने मैस्टिगोमाइकोटिना में पढ़ा था कि ये जो है कोनिडिया या स्पोरेंजिया के द्वारा ही होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर जो है जाइगोस्पोर का निर्माण होता है, इसलिए इसको जाइगोमाइकोटिना कहा जाता है। क्यों कहते हैं इसको जाइगोमाइकोटिना? क्योंकि इसमें जो जाइगोट बनता है वो जाइगोस्पोर के नाम से जाना जाता है, इसलिए इसको जाइगोमाइकोटिना कहा जाता है। इसके अंदर जो होते हैं मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो अलग-अलग प्रकार के नहीं दिखाई देते, केवल वो फिजियोलॉजी में, आकारिकी में ही एक दूसरे से अलग होते हैं, वरना देखने में एक जैसे ही दिखाई देते हैं और इनको गैमेटेंजिया कहते हैं। क्या कहते हैं? गैमेटेंजिया। और इसमें फर्टिलाइजेशन ट्यूब का भी निर्माण नहीं होता है। दो गैमेटेंजिया जब पास-पास में आती है तो उसको कहते हैं गैमेटेंजियल कॉपुलेशन। उसके द्वारा उनमें मटेरियल्स का आदान प्रदान होता है। दोनों गैमेटेंजिया संयोजित हो, होती हैं और उनके अंदर जब दोनों के मटेरियल का आदान प्रदान हो गया, एक साथ मिल गए दोनों, जहाँ पर वो दोनों एक दूसरे से मिलते हैं उस स्थान की जो भित्ति होती है वो हट जाती है वहाँ से और एक संयोजित होकर एक स्पोर बना लेती है वो, उसको जाइगोस्पोर कहते हैं। इनके चित्र जो है ये मैं आपके डालूँगी तब आपको इसमें समझ में आएगा कि जो है ये क्या है। एक मैं आपके व्हाट्सएप के ऊपर एक फ़ोटो डालूँगी इसकी, जिसको कि आप देखकर जाइगोस्पोर कैसे बन रहे हैं, जो स्पोर क्या है, जो मैं बोल रही हूँ स्पोर क्या है, ये आप समझ पाएंगे। मियोसिस जाइगोस्पोर के अंकुरण के समय होता है और ये इसके विशेष कैरेक्टर हैं जाइगोमाइकोटिना के। वर्गीकरण, जाइगोमाइकोटिना को जाइगोमाइसिटीज और ट्राइकोमाइसिटीज दो भागों में बांटते हैं। जाइगोमाइकोटिना को जाइगोमाइसिटीज और ट्राइकोमाइसिटीज। ट्राइकोमाइसिटीज मैंने अभी बताया ही, जो कि आर्थ्रोपोडा की कहाँ पाए जाते हैं? एलिमेंट्री कैनाल, आहा, आहार नलिका में चिपके हुए रहते हैं, उनको ट्राइकोमाइसिटीज के मेंबर कहते हैं। और इससे चिपकने के लिए इनमें जो है एक संरचना पाई जाती है जिसको कि होल्ड फास्ट कहा जाता है। जबकि जाइगोमाइसिटीज जो है इसके अंदर जो है ये मृत पदार्थों पर पाए जाते हैं अथवा परजीवी के रूप में भी उपस्थित हो सकते हैं। तो परजीवी सदस्यों में कवक जाल होस्ट शिशु में धंस जाता है। और इसके उदाहरण हैं आपके सिलेबस में जो उदाहरण है इसका वो है राइजोपस, और भी इसके उदाहरण होते हैं पाइलोबुलस, म्यूकर। ये जो पाइलोबुलस है मैंने कहा ये गोबर के ऊपर या खाद में भी पाई जाती है, ये जाइगोमाइकोटिना के कुछ सदस्य। तो ये पाइलोबुलस इसका उदाहरण है कॉप्रोफिलस फंजाई का, जाइगोमाइकोटिना का ऐसा मेंबर है जो कि कहाँ पाया जाता है? खाद में पाया जाता है। तो ये थे जाइगोमाइकोटिना। कुछ सिंपल है मैस्टिगोमाइकोटिना के कंपैरिजन में काफ़ी, क्योंकि इसके अंदर केवल जाइगोस्पोर आपको दिख रहा है, बन रहा है, और स्पोर्स इसके अंदर स्पोरेंजिया के अंदर बनते हैं और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में।
और किसी भी प्रकार के फ्लैजिला नामक संरचनाएँ इसमें नहीं पाई जाती हैं, इसलिए इसको zygomycotina को हमने अलग वर्गीकृत किया है। अब ये कुछ इसके प्रश्न हैं। ये ट्राइकोमाइसिटीज इस पेपर पे था, ट्राइकोमाइसिटीज पहले भी आ गया था, इसलिए जो है अब इसे देख लीजिए कि किस तरह से इसको जो है zygomycotina को दो क्लासेस के अंदर जाइगोमाइसिटीज और ट्राइकोमाइसिटीज, ये जाइगोमाइसिटीज पहली क्लास और दूसरी क्लास ट्राइकोमाइसिटीज में बांटा है। अब हम जो है इसके कुछ क्वेश्चंस करेंगे, fill in the blanks type और मल्टीपल चॉइस टाइप। आपके एग्जाम के अंदर एक प्रश्न आता है पहला, जिसमें कि एमसीक्यू और fill in the blanks type के क्वेश्चंस आते हैं। तो आपकी बुक के पीछे हर चैप्टर के बाद में इस तरह के प्रश्न होते हैं जिनको कि अगर आप करेंगे तो चैप्टर को और अच्छी तरह समझ पाते हैं। तो आज हम zygomycotina से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जो है इनके बारे में पढ़ते हैं। इसमें कहा गया है कि zygomycotina सब डिवीज़न के सदस्य कैसे आवास में पाए जाते हैं? जलीय में, वायवीय में, स्थलीय में, दलदली में। अभी हमने पढ़ा कि ये कहाँ पाए जाते हैं? दलदली आवास में पाए जाते हैं। तो इसका उत्तर क्या हो गया? दलदली, सॉरी स्थलीय आवासों में पाए जाते हैं। अभी हमने पढ़ा था, तो इसका उत्तर हो गया C. In which habitat members of Zygotina present? Terrestrial. दूसरा प्रश्न है zygomycotina के सदस्यों की कोशिका भित्ति किसकी बनी हुई होती है? हमने अभी पढ़ा कि zygomycotina में सब जो भित्ति होती है वो काइटिन की बनी हुई होती है। जनरल कैरेक्टर्स मैंने आपको बताया था। Cell wall of members of Zygomycotina is made up made up of which material? It is chitin. दो युग्मक धानियाँ संयोजित होकर क्या बनाती हैं? जाइगोस्पोर बनाती हैं, ये हमने पढ़ा। जाइगोस्पोर को युग्माणु कहते हैं हिंदी में, जाइगोस्पोर इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं इसको? युग्माणु। तो which structure is formed by the fusion of two gametangia? दो गैमेटेंजिया या दो युग्मक धानियाँ, गैमेटेंजिया को हिंदी में क्या कहते हैं? युग्मक धानियाँ। दो युग्मक धानियाँ संयोजित होकर क्या बनाती हैं? युग्माणु। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है zygomycotina में लैंगिक जनन किस प्रकार का होता है? अर्धसूत्रण के द्वारा, पटहीन तंतु से, बीजाणुओं के द्वारा, युग्मक धानीय मैथुन। अभी हमने पढ़ा गैमेटेंजियल कॉपुलेशन जो है इसमें पाया जाता है, दो गैमेटेंजिया बनती हैं, दोनों आपस में मिलती हैं और वहाँ से इनका डिजोल्व हो जाता है सेल वॉल और मिलकर एक जाइगोस्पोर बनाती है जिसको कहते हैं गैमेटेंजियल कॉपुलेशन या युग्मक धानीय मैथुन। तो इस तरह से हमने ये क्वेश्चंस जो, जो भी हमने इसमें पढ़े थे उसके सारों के आंसर हमें पढ़ने से आ गए हैं और जो आंसर हम नहीं दे पाए उसका हम फिर से इसको डिस्क्रिप्शन को पढ़ेंगे तो हमें मिल जाएगा उत्तर। तो ये आपके एमसीक्यू प्रकार के क्वेश्चन हो गए। Zygomycotina की ज़्यादातर प्रजातियाँ कैसी होती हैं?
खाद में पाई जाने वाली कवकों को क्या कहते हैं? जाइगोमाइकोटिना में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है? ये तीन प्रश्न जो है आपको गृह कार्य में करने हैं और ये आपका होम असाइनमेंट है जाइगोमाइकोटिना से संबंधित। एक और प्रश्न आपको जो करना है वो है मैस्टिगोमाइकोटिना के जनरल कैरेक्टर, सामान्य लक्षणों और जाइगोमाइकोटिना के सामान्य लक्षणों को आपको विस्तार से लिखना है। तो ये है आज की आपकी क्लास। आपने अब दो सब डिविजन्स पढ़ लिए हैं, एक तो मैस्टिगोमाइकोटिना और दूसरा जाइगोमाइकोटिना। नेक्स्ट क्लास में हम एस्कोमाइकोटिना के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। Okay, thank you.